हेलो काईज और विल्कम बैक टू माई चैनल और यहाँ पर हम जा रहे हैं पिक्निक पर हतिकुनी डाम यह अचानक से प्लान बन गया था सारे बच्चों का लॉक्डाउं में बैट कर सब बोर हो गये थे तो सबने डिसाइड किया कि हम कहीं पिक्निक पर जाएंगे तो यह हतिकुनी डाम हमारे घर से एक घंटे का रास्ता था तो हमने डिसाइड किया कि हम हतिकुनी डाम जाएंगे यहाँ पर हमने एक क्रूजर करी थी यह आप देख सकता है सामने की क्रूजर वो रेंट वाली क्रूजर थी और यहाँ पर हम लोग की एक ओन वाली गाड़ी है दो गाड़ें में हम गये थे यहाँ पर मेरी सारी फामिली कजिन सब हम सब मिलके गये थे यह तक्रीब वन हमारे घर से एक घंटे का रस्ता था और रास्ते में भी कुछ इस तरह की पहार और बहुत सारी जाने अबस्टारी जाने और फाइनली हम पहुँच चुके हैं हतिकुनी डाम यह है खरीब का रास्ता यहाँ पर अब हम आ चुके हैं हतिकुनी डाम तो चलिए अंदर चलते हैं यहाँ पर कुछ लोग भी आयमें हैं यहाँ पर बाहर और टो कार और बाइक सब्सक्राइए यह एंट्रिंस गेट यहाँ पर दूर रास्ते हैं यह उपर से हम जाएंगे अंदर की तरफ अंदर पर कुछ इस तरह का रास्ता है यहाँ पर इंट्रिंस पर दो हाती आपको दिखने को मिलेंगे अलेफैंट लकडि के बने हुए एलेफैंट से यह और अंदर इस तरह के बच्चों के खेलेंगे हैं जूले और गार्डन बिल्कुल बहुत ही जबर्दुस तरीखे से बना हुआ है आप इसको बच्चों करन सकते हैं और यह औपर जाने का रास्ता यहां से पी छूता गार्डन आता है स्टेड्स के उपर यह आपको देख सतेड्स पर इस तरह का यहां पर वुम्ज ऐने नीट बने से लग गवुत हैंट आब वाश्रों और भुम्स है और यह है पीछे का रास्का अब हम जा रहे हैं पानी के तरफ डाम के तरफ यहां से रहे डाम बच्छों को बहुत समानना पड़ा हम यहां पर आने के बाद एक डर लगा रहता था कहीं बच्छे पानी की तरफ में चले जाए और यह है डाम फाइनली यहां पर रहे हूं पानी उतना नहीं था अब देखे के लाम यह गेट को कुछी सालों पहले बन किया गया मैंने कुछ एक साल हुआ है गेट को बन करकर यानि महां पर से एक रास्ता जाता था बीच बागीचे के तरफ यह रहे फुटाफ उपर का रहता पताने फोर में यह कैसा अरा है पर यहां सामने से देखने का इस नजारे को मजाई कुछ और का बहुत ही खुशूरत दिख रहाता यह और यह पीछे का रास्ता है पीछे से कुछ इस तरह का दिखता है पीछे भी एक छोटे से दो गार्डन हैं जहां पर हमने बैट कर खाना खाया था खाना हमने घर से बना कर लेकर आया था बच्चों की खेलने की इतनी साई जीवी नहीं है पर हाँ बच्चे यहां पर बहुत इंजॉय करते वे नजर आ रहे थे यहां पर हम आये थे करीब वन ओक्लॉक को और यहां से हम गए सेवन ओक्लॉक को यहां यह टाइम चले गया हमें पता ही नहीं चला इकना मज़ा किया सबने बड़े बच्चे छोटे सब सब बहुत इंड़ाय कर रहे थे फैमिल के साथ एक क्वालिरी टाइम हमने यहां पर स्पेंड किया और फिर हम यहां पर यह सब जवाल की ओंटी चट्मी बॉइल एग दम के बैगन दाल और यह सब लेकर आयते हम इस अब खाने के बार हमने फिर से खेला घूमा और फिर हम घर चले गए वापस अगर आप कहीं स्पोर्ट पर पिकनिक स्पोर्ट पर जाना चाहते हैं तो आप हतिकुनी डाइम को ज़रूर जाएगा अपने बच्वें के साथ उमीद करती हूँ मेरा यह व्लॉग आपको पसंद आया होगा अगर मेरा यह आपको व्लॉग पसंद आता है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने फैमिली एंड फ्रेंज के साथ और मेरे इस चानल को सब्सक्राइब करें